Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। विभागों से रिक्त पदों की मांगी गई रिपोर्ट, सीएम करेंगे समीक्षा। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं समन्वय विभाग ने सभी विभागों से रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए कार्ययोजना पर रिपोर्ट मांगी है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को इसकी समीक्षा कर सकते हैं। बता दें, राज्य के सभी सरकारी कार्यालय भी इसे लेकर कार्ययोजना बना रहे हैं। पूरी रिपोर्ट सीएम के समक्ष रखी जाएगी। विभाग अधिक से अधिक रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति के लिए प्रस्ताव तैयार कर रहे हैं। विभिन्न विभागों में रिक्त पदों को भरने के लिए नई और संशोधित नियमावली भी बनाई गई है। इसके तहत नियुक्ति के लिए अधियाचना राज्य कर्मचारी चयन आयोग को भेजी भी गई है। बता दें, बड़ी संख्या में होने वाली नियुक्तियां Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा वर्ष 2021 में फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में साइंटिफिक असिस्टेंट के चौंसठ पदों के लिए आवेदन लिया गया है। इसके साथ ही नौ सौ छप्पन पदों पर नियुक्ति के लिए Jharkhand स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का भी ऑनलाइन आवेदन जमा लिया जा रहा है। Jharkhand में फिर बदलेगा मौसम का मिजाज। Jharkhand में मौसम का मिजाज बुधवार दो फरवरी से फिर बदलेगा। बता दें, राजस्थान में बने पश्चिमी विक्षोभ का असर दिखेगा। इस कारण तीन फरवरी को राज्य के उत्तरी पूर्वी संथाल व कोयलांचल, मध्य दक्षिणी छोटा नागपुर और दक्षिण कोल्हान में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में मौसम का मिजाज फिर बदलेगा। मौसम विभाग की माने तो कड़ाके की ठंड के बीच एक बार फिर मौसम में बदलाव दिखेगा और बारिश होगी। बता दें, राजधानी Ranchi में सुबह से ही धूप खिली है। हालांकि कंपकपाती ठंड से राहत नहीं है। दो फरवरी से ही मौसम का बदलाव दिखने लगेगा। Jharkhand में तीसरी लहर कमजोर, सात दिनों में एक हजार से कम होगा एक्टिव केस। राज्य में कोरोना की तीसरी लहर कमजोर हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़े बताते हैं कि राज्य में अब 25 दिन पहले वाली स्थिति हो गई है। एक्टिव केस की संख्या सात हजार से कम हो चुकी है। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि अगले एक सप्ताह में एक्टिव केस की संख्या घटकर एक हजार के नीचे आ जाएगी। नए संक्रमितों की तुलना में तीन गुना ज़्यादा मरीज स्वस्थ भी हो रहे हैं। साप्ताहिक संक्रमण दर भी घटकर जीरो पॉइंट दो तीन फीसदी पर आ गई है। राज्य के छह ऐसे जिले हैं जहां एक्टिव केस सौ से नीचे आ गए हैं, जिसमें गढ़वा, गिरिडीह, गुमला, जामताड़ा, खूंटी और लोहरदगा में एक्टिव केस दो अंकों में सिमट गया है। Jharkhand के 250 सरकारी विद्यालयों में जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू। राज्य के 250 प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू हुई है। इसमें संबंधित विद्यालय के बच्चों के अभिभावकों की सहमति ली गई है। यह पहल प्रथम चरण में पायलट प्रोजेक्ट के तहत की गई है। यहाँ बता दें कि Jharkhand शिक्षा परियोजना ने इस अभियान में छियालीस सौ स्कूलों को चुना था। मामले में संबंधित विद्यालय प्रबंधन समिति ने भी सहमति दी है।
जानकारी के अनुसार पूर्व में 250 चयनित स्कूलों में 17 विद्यालयों के अभिभावकों ने जनजातीय भाषा में पढ़ाई को लेकर सहमति नहीं दी तो झांसीप ने नए सिरे से 17 स्कूलों का फिर से चयन किया है। जिन विद्यालयों में जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू हुई है, वहां उस भाषा को बोलने वाले सत्तर फीसदी या उससे अधिक बच्चे नामांकित हैं। बोकारो स्टील सिटी की टाउनशिप होगी स्वच्छ। वर्ष 2022 में बोकारो स्टील सिटी की टाउनशिप स्वच्छ और सुव्यवस्थित होगी। बीएसएल ने टाउनशिप को स्वच्छ और सुव्यवस्थित बनाने की मुहिम शुरू कर दी है। प्रमुख सड़कों की मरम्मत का कार्य 2021 से ही प्रगति पर है। आवासों के अनुरक्षण व एक्सटर्नल मेंटेनेंस के कार्यों को प्राथमिकता दी जा रही है। 2022 में विभिन्न सेक्टरों के लगभग 90 किलोमीटर स्ट्रीट रोड और लगभग 60 किलोमीटर अन्य सड़कों की मरम्मत की योजना है। हजारीबाग में नक्सलियों की कोशिश नाकाम। हजारीबाग के बिशुनगढ़ प्रखंड में नक्सलियों के बढ़ते प्रभाव को पुलिस ने रविवार को नाकाम कर दिया। पुलिस टीम खरकी जंगल पहुंचकर पुल के नीचे रखे बम को बरामद कर निष्क्रिय कर दिया है। ज्ञात हो कि 25 जनवरी की रात नक्सलियों ने खरकी और मंडमो गांव में लगे जियो टावर को उड़ाने व स्कूल में काला झंडा फहराया था। पाँच दिन बाद 30 जनवरी को खरकी जंगल पुल के पास नक्सली दूसरी घटना को अंजाम देने वाले थे। चतरा में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, 250 पेटी अंग्रेजी शराब जब्त। पुलिस ने शनिवार की देर शाम कंदाबारा गांव के एक घर से 250 पेटी में बंद चौंसठ सौ बानवे बोतल अवैध अंग्रेजी शराब जब्त किया है। साथ ही एक तस्कर गांव के ही राम बालक शाह को गिरफ्तार किया है, जबकि उसके पुत्र पिंटू शाह भागने में सफल रहा। यह जानकारी एसडीपीओ अविनाश कुमार ने रविवार को थाना परिसर में प्रेस वार्ता कर दी। उन्होंने बताया कि पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि उक्त गांव में अवैध शराब का कारोबार किया जा रहा है। Jharkhand के खूंटी का कुंदा गांव बन रहा एजुकेशन हब। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग द्वारा बनाए जाने वाले आईटीआई भवन और छात्रावास का शिलान्यास करते हुए कहा कि Jharkhand के खूंटी जिले के कारा प्रखंड का कुंदा गांव एजुकेशन हब बनता जा रहा है। कुंदा गांव में मानव संसाधन की श्रृंखला बनती जा रही है। आईटीआई खुलने से गांव तथा आसपास के क्षेत्र के युवाओं को औद्योगिक प्रशिक्षण का मौका मिलेगा। इससे क्षेत्र के युवाओं के साथ साथ बाहर के युवाओं को भी रोजगार मिलेगा। धनबाद में हाथियों के आतंक से बचने के लिए खरीदे जाएंगे ड्रोन कैमरा। धनबाद के टुंडी के पहाड़ों पर डेरा जमाने वाले हाथियों के झुंड की गतिविधियों पर ड्रोन कैमरे से नजर रखी जाएगी। कैमरा खरीदने के लिए वन एवं पर्यावरण विभाग ने भेजे गए प्रस्ताव को मुख्यालय ने मंजूरी प्रदान कर दी है। मुख्यालय से फरवरी में फंड मिलने की उम्मीद है। वन विभाग के अधिकारियों के अनुसार ड्रोन कैमरे की मदद से हाथियों के आतंक से समय रहते जान माल की सुरक्षा की जा सकेगी। इसके अलावा विभाग महत्वपूर्ण चीजों की निगरानी में ड्रोन का उपयोग करने की योजना बना रहा है। वन विभाग वन क्षेत्रों में पेश आने वाली समस्याओं का पता लगाने में ड्रोन का इस्तेमाल करेगा।
Ranchi के मोरहाबादी में दुकानदारों का प्रदर्शन जारी। Ranchi में पिछले सप्ताह के गुरुवार को हुई गैंगवार के बाद मोरहाबादी मैदान के पास धारा 144 लगा हुआ है। यह गैंगवार शिबू सोरेन के घर के पास हुई थी। इसके बाद Ranchi नगर निगम की टीम द्वारा दुकानदारों के लिए ऐलान किया गया कि अपने दुकान हटा लिया जाए, नहीं हटाए गए तो सामान को जब्त कर लिया जाएगा। सब्जी बाजार व ठेला लगाने पर भी रोक लगा दी गई है। इसी को लेकर Ranchi नगर निगम की टीम मोराबादी मैदान पहुंचकर जब दुकान हटाने लगी तो मोराबादी मैदान के दुकानदार प्रदर्शन करने लगे। प्रदीप बालमोचू और सुखदेव भगत की कांग्रेस में हुई घर वापसी। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सुखदेव भगत और प्रदीप बालमोचू सोमवार को कांग्रेस में फिर से शामिल हो गए हैं। दोपहर दो बजे के बाद कांग्रेस मुख्यालय में समारोह आयोजित कर दोनों का स्वागत किया गया। Jharkhand कांग्रेस के नए प्रभारी अविनाश पांडे की मौजूदगी में दोनों वरिष्ठ नेताओं की घर वापसी हुई। इस मौके पर Jharkhand कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार और Jharkhand कांग्रेस के सह प्रभारी उमंग सिंघार भी मौजूद थे। Jharkhand के झुमरी तिलैया के पास मालगाड़ी में लगी आग। Jharkhand के झुमरी तिलैया के पास नई दिल्ली हावड़ा रोड पर कोडरमा में गया की ओर जा रही एक कोयला लोडेड संतावन बोगी मालगाड़ी के तेरहवें बोगी में धुआं निकलने की खबर से रेलवे में अफरा तफरी मच गई। पोर्टल भीम कुमार ने सोमवार की सुबह तीन बजे धुआं निकलते देखा और ऑन ड्यूटी स्टेशन प्रबंधक शंभू शंकर को इसकी सूचना दी। उन्होंने तत्काल फायर ब्रिगेड कोडरमा को सूचना दी। इधर सुबह पाँच बजे फायर ब्रिगेड कोडरमा स्टेशन परिसर पहुंचा और आठ बजे तक डाउन लूप लाइन पर खड़ी ट्रेन में तीन बोगी में आग पर काबू पा लिया है। Jharkhand बिजली विभाग और डीवीसी के बीच का बकाया। दामोदर घाटी निगम और Jharkhand बिजली वितरण निगम के बीच बकाया को लेकर वर्षों से चले आ रहे विवाद को सुलझाने की कवायद तेज हो गई है। दोनों पक्ष इसके लिए मैराथन बैठक की तैयारी कर रहे हैं ताकि सुलह के बिंदु तक पहुंचा जा सके। बीते शुक्रवार को Jharkhand सरकार और डीवीसी के प्रमुख अधिकारियों संग बैठक में इस पर सहमति बनी। हालांकि इसे लेकर दामोदर अलग अलग है, जिससे संबंधित दस्तावेज दोनों पक्ष एक दूसरे के समक्ष रखेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.